नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं kapil kathpal. स्वागत है आप सभी का daily news analysis of the Hindu and other reporter source. This is 6th of March 2021 with me. Okay, so स्वागत करता हूं आप सभी का इस सेशन में। उम्मीद करता हूं आप मुझे डेली फॉलो कर रहे हैं, बस इसी तरह से डेली फॉलो करते रहिएगा। डेफिनेटली आपको इतना अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करा रहा हूं कि you can score 90% marks in your general awareness section. और जुड़े रहिए, बने रहिए मेरे साथ। ओके, चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। एंड पहली न्यूज आपके सामने आई है इंडिया टॉय फेयर से। जी हाँ, पहला एवर, पहली बार ऐसा हो रहा है कोई इंडिया टॉय फेयर आयोजित किया गया यहाँ पर, बट इस बार ये वर्चुअली आयोजित किया गया ड्यू टू कोविड एंड इसको इनाग्रेट किया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। सो, यहाँ पर आपका देख सकते हैं इस बार इसकी जो थीम्स रही वो रही आत्मनिर्भर, that is the self reliant Bharat and the vocal for local. Basically ये एग्जैक्टली इसकी थीम नहीं है बट इन पर बेस्ड थी इसकी थीम। ये पूरी की पूरी इंडिया की टॉय मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री पर फोकस किया गया ताकि उसको और बढ़ावा दिया जा सके, इसीलिए ये आपका इंडिया का पहला टॉय फेयर 2021 आयोजित किया गया। और ये आपका फेयर डिजिटली वर्चुअली आपका हुआ। प्लेटफॉर्म कौन सा था? This is the platform जिसके थ्रू ये आयोजित किया गया वर्चुअली, वर्चुअल लेवल पर इस प्लेटफॉर्म के थ्रू। एंड यहाँ पर जनरल पब्लिक टॉयज को देख सकती है, उनको खरीद सकती है जो कि इंडिया के लोगों के द्वारा आपके बनाए गए हैं। एंड इसको आपका पूरा 5 स्टेजेस में डिवाइड किया गया, that is pre school to class 2, primary, upper primary, secondary and the senior secondary. India toy market की बात करें तो ये नियर अबाउट 1.5 बिलियन डॉलर की मार्केट है एंड जिसमें सबसे ज्यादा आपका हिस्सा इंपोर्टेड टॉयज का माना जाता है। बट यहाँ पर अब इंडिया में ही बने हुए टॉयज को आपका प्रमोट करने के लिए ये एक इंडिया टॉय फेयर 2021 के आयोजन किया गया था। और इसमें एक और क्वेश्चन जो कि इंपॉर्टेंट है वो है रिलायंस रिटेल। रिलायंस रिटेल के द्वारा ऑन की जा रही हैमलेज कंपनी, आपने देखा होगा हैमलेज के बारे में, हैमलेज के टॉयज भी आपने देखे होंगे, कोई ना कोई आसपास आपने शोरूम देखा होगा। ओके, सो ये आपका इसका टाइटल स्पॉन्सर रहा इस टॉय फेयर का, राइट। सो यहाँ पर बहुत सारी मिनिस्ट्रीज ने इसमें पार्टिसिपेट किया, बहुत सारी मिनिस्ट्री है, तो I don't think कि आप एक बार इसको याद रख पाओगे इतनी सारी मिनिस्ट्रीज को। सो स्टिल एक बार गो थ्रू हो जाइएगा, ऊपर ऊपर से पढ़ लीजिएगा, इनकेस एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो शायद आप आंसर कर पाएंगे। एंड uh, चलिए इस पूरी पूरी न्यूज में क्वेश्चन जो बनेंगे इस स्लाइड में से एक और स्लाइड है इसमें, वो देखते हैं बाद में, पहले इस स्लाइड के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। सबसे पहले तो चीज ये पूछ सकते हैं कि कौन सा पोर्टल है, पोर्टल आपसे पूछ सकते हैं। दूसरी चीज कितने स्टेजेस में डिवाइड किया गया, ये स्टेजेस अच्छे से याद रख लीजिएगा कौन कौन सी स्टेजेस है। नेक्स्ट कितना मार्केट कितनी है right now as on this date 1.5 billion dollar है। और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि किसके द्वारा टाइटल स्पॉन्सर कौन था, इसका हैमलेस था ये टाइटल स्पॉन्सर, ये पूछा जा सकता है। और थीम्स तो खैर इसकी स्पेसिफिकली इसकी एग्जैक्टली खुद की कोई थीम नहीं है, बट ये थीम आपकी आधारित है आत्मनिर्भर भारत और वोकल फॉर लोकल पर।
अगला इसी का ही पार्ट है आपका, इसमें कुछ चीजें और हैं। पहली चीज एक्वस प्राइवेट लिमिटेड जो कि एक डेवलप कर रही है 400 एकड़ का टॉय मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर, कहां पर? कोप्पल कर्नाटका में। इसकी इन्वेस्टमेंट 500 मिलियन यूएस डॉलर आई है। The decision has been taken to increase domestic manufacturing of toys as India imports 1.2 billion worth of toys annually, और ये चाइना से आपके इंपोर्ट किए जाते हैं। तो यहां पर अब आप देख सकते हैं टोटल मार्केट इंडिया के 1.5 बिलियन जो हमने अभी डिस्कस किया, और यहां पर जिसमें से 1.2 बिलियन के टॉयज आपके इंपोर्ट किए जाते हैं। ओके, इंडिया इंपोर्ट करता है। अब यहां पर इस चीज को यहां पर इंक्रीज करना है और ये चाइनीज टॉयज आपके आते हैं। ग्लोबल लेवल पर मार्केट की बात करें तो toy market size 90 billion dollar का है, जिसमें इंडिया का 1.7 बिलियन या फिर ये 1.5 बिलियन आपका ये कह सकते हैं, right. Okay, so IIT Gandhinagar based centre for creative learning will showcase its unique 75 toy creations in the fair. So 75 ऐसे टॉय क्रिएशंस इस फेयर में आईआईटी गांधीनगर के द्वारा एक सेटअप किया गया है, सेंटर फॉर क्रिएटिव लर्निंग, उसके द्वारा यहाँ पर शोकेस किए जाएंगे। आईआईटी गांधीनगर ओनली आईआईटी है हमारे इंडिया का which is running such a centre for this creative learning. Okay, so exam point से यहाँ पर क्वेश्चन एक्वस प्राइवेट लिमिटेड के बारे में पूछ सकते हैं, कहाँ पर है? कोप्पल कर्नाटका में है आपका ये, एंड uh, कितनी इन्वेस्टमेंट है? 500 बिलियन यूएस डॉलर की यहाँ पर इन्वेस्टमेंट है, एंड uh, 1.2 बिलियन का इंडिया uh, इंडिया इंपोर्ट करता है। सेंटर फॉर क्रिएटिव लर्निंग कहाँ की है ये कंपनी? आईआईटी गांधीनगर की है और ये इकलौती आईआईटी है। ये कुछ क्वेश्चन इसमें से निकलते हैं। अगली न्यूज पे चलते हैं हम। International commission of large dam symposium on sustainable development of dam and the river basin. So चार दिन लंबा यहाँ पर international commission of large dam symposium on sustainable development of dam and river basin, ये कहां पर हुआ? हाइब्रिड फॉर्मेट में न्यू दिल्ली में हुआ। ओके, सो यहाँ पर हाइब्रिड फॉर्मेट का मतलब ये है कि वर्चुअल भी हुआ और वहां पर आपका फिजिकल भी हुआ। तो ये एक सिंपोजियम, ये एक आप कह सकते हैं एक, एक कॉन्फ्रेंस है, एक मीटिंग है। ओके, सो ये आयोजित किया गया आपका लार्ज डैम्स, लार्ज डैम्स जितने भी हैं, ताकि जो डैम्स हैं, रिवर बेसिन्स हैं, उनकी सस्टेनेबल डेवलपमेंट के ऊपर ये एक इंटरनेशनल कमीशन के द्वारा ऑन लार्ज डैम्स के द्वारा ये आयोजित किया गया था। यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति गजेंद्र सिंह शेखावत चीफ गेस्ट थे इस इवेंट के, एंड इवेंट में आपका dam construction, dam safety measures, बहुत सारी चीजें रिलेटेड टू द डैम, किस तरह से उनको साफ सुथरा रखा जा सकता है, एंड इंडिया किस तरह से पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट को एग्री कर रहा है, उसके ऊपर यहाँ पर बातचीत की गई। सो एग्जाम पॉइंट से हाल ही में आपका international commission on large dams symposium किस चीज के ऊपर आधारित था? That was based on the sustainable development of dams and the river basin. और कहां पर आयोजित किया गया? न्यू दिल्ली में आयोजित किया गया था। अगली न्यूज है हमारे इंटरनेशनल बुक फेयर से आई है। इंटरनेशनल बुक फेयर कहां पर स्टार्ट हुआ है? त्रिपुरा में स्टार्ट हुआ है, वहां के चीफ मिनिस्टर बिप्लब कुमार देव ने इसको इनॉग्रेट किया। एंड थीम रही एक त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा एट अगरतला। ओके, सो ये इसकी थीम रही एक त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा आ, अगरतला में आयोजित किया गया एंड साथ में बांग्लादेश की पार्टिसिपेशन वहां पर थी। बांग्लादेश की तरफ से वहां के असिस्टेंट हाई कमिश्नर मौजूद थे। खैर ये नाम याद रखने की आवश्यकता नहीं है, जस्ट you need remember कहां पर हुआ, त्रिपुरा में, अगरतला में हुआ। आपका थीम क्या रही, एक त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा इसकी थीम रही। अगली न्यूज कर्नाटका से आई है। कर्नाटका गवर्नमेंट ने लॉन्च किया अपने आप में पहली तरीके का engineering research and development policy 2021। So यहां पर अपने आप में पहले तरीके का engineering research and development that is E R and D policy 2021 आयोजित किया गया। That is aimed at making the state responsible for 45% of India's growth in engineering sector by 2025. So यहाँ पर ए, एक टारगेट रखा गया है 2025 तक आपका यहाँ पर कर्नाटका ने अपने आप में पहले तरीके का एक engineering research and development policy इन्होंने जारी की है। एंड इसके तहत यहाँ पर इन्होंने कहा है एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जो है पचास हजार, पचास हजार लोगों तक रोजगार मुहैया करवाने की बात की गई है अलग अलग पांच सेक्टर्स में, making India an innovation driver of the world. Means नया कुछ इनोवेशन, नई रिसर्च, नया इंडस्ट्री सेटअप की जाएंगी आपकी, इसलिए इंडिया को बनाना एक इनोवेशन ड्राइवर की तरफ। ओके, इनोवेशन ड्राइवर मीन्स जो एक नया कुछ इनोवेट करता है। अकॉर्डिंग टू इंडस्ट्री, एक बॉडी है इंडस्ट्री अपेक्स बॉडी नैसकॉम, नाम सुना होगा आपने। ERD has a potential to become 100 billion industry in the country, next पांच सालों में इतनी बन सकती है। And in terms of subsidy, government यहां पर 50% रीइंबर्समेंट देने वाली है of rentals up to 2 crore to MNCs entity beyond Bengaluru urban district. Okay, Bengaluru के बाहर अगर कुछ सेटअप कर रहे हैं तो 50% तक उसको यहाँ पर किराए में छूट मिलेगी या रीइंबर्स गवर्नमेंट करेगी उसके। And it will also offer recruitment assistant up to 20% subsidy up to 2 crore for investing in the state beyond Bengaluru. अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, आपके इंडस्ट्री लगाते हैं तो 20% सब्सिडी आपकी मिलेगी। And the subsidy will be assessed on case to case basis, किस तरह की आपकी कंपनी है एंड किस तरह का एम्प्लॉयमेंट आप जनरेट कर रहे हैं। इसके अलावा chief minister research fellowship programme के तहत पीएचडी स्टूडेंट्स को आपका सत्तर हजार रुपये मंथली स्टिपेंड पहले दो सालों के लिए, पचहत्तर हजार तीसरे साल के लिए, अस्सी हजार चौथे साल के लिए, एनुअल रिसर्च ग्रांट दो लाख रुपए आपका दिया जाएगा। एंड इसमें 25% जो रहेंगी वो महिलाओं को कंसीडर किया जाएगा। सो ये एक अलग तरीके की पॉलिसी बनाई गई है, एक बार दोबारा से कर लेते हैं क्योंकि काफी होच-पोच हो गया, तो इसको एक बार दोबारा से करते हैं, आपको डेफिनेटली ये चीज समझ में आ जाएगी आखिरकार क्या है। सबसे पहले तो इसमें जो क्वेश्चन बनता है वो बनता है engineering research and development policy 2021 कौन से स्टेट के द्वारा जारी की गई, कर्नाटक के द्वारा जारी की। अब इसका बेसिक उद्देश्य ये था कि इंजीनियरिंग के फील्ड में या फिर कोई ऐसी इंडस्ट्री सेटअप करना, कुछ ऐसे नए रिसर्च वर्क करना ताकि नई इंडस्ट्रीज को सेटअप किया जा सके और उन नई इंडस्ट्री की वजह से आपका एम्प्लॉयमेंट को जनरेट किया जा सके। सो यही एक पॉलिसी का बेसिक उद्देश्य है कि इस फील्ड में आगे आना चाहिए।
कि एक नए रिसर्च एंड डेवलपमेंट कौन सी कंपनी करेगी। ऑब्वियस है कोई ना कोई रिसर्च करेगा, कोई ना कोई उसको बताएगा कि किस तरह से करना, तभी तो आगे इंडस्ट्री उस बेस पर सेटअप होगी। तो यही ये काम कर रहे हैं। तो नेस्कॉम ने भी ये कहा है कि ई आर I D एक अलग से इंडस्ट्री जो है, इसमें आपका इन्वेस्टमेंट हंड्रेड बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट आपके देखने को मिल सकते हैं। मीन्स इसमें लोग आ सकते हैं, इस फील्ड में आ सकते हैं, ताकि वो आगे लोगों को प्रमोट करें किस किस तरह का आपका ये हमने रिसर्च करके आपको दिखाया, ठीक है, ये रिसर्च वर्क किया है, ये इंडस्ट्री काफी अच्छी चलेगी, तो आप इसको सेटअप कीजिए, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर गवर्नमेंट के द्वारा पचास परसेंट सब्सिडी, ट्वेंटी परसेंट सब्सिडी और नीचे पीएचडी स्टूडेंट्स के लिए काम लिखा हुआ है। ये सिर्फ इसीलिए लिखा हुआ है कि इनकेस अगर आप कोई इंडस्ट्री सेटअप करना चाहते हैं उसके लिए यहाँ पर गवर्नमेंट इतना इतना फंड अपनी तरफ से देगी, राइट, ओके। और नीचे लास्ट में लिखा हुआ है पॉलिसी ड्राफ्टेड बाय, ये पॉलिसी किसके द्वारा ड्राफ्ट की गई है, इसमें नेस्कॉम इन्वॉल्व है, Karnataka innovation technology society involve है, department electronics IT biotechnology science and technology Karnataka involve है। ओके, सो ये क्वेश्चन भी एक अच्छा क्वेश्चन बन सकता है, किसके द्वारा ड्राफ्ट की गई, तीनों की तीनों एजेंसीज के नाम इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट न्यूज है हमारी आईबीएम से। IBM that is the international business machine, यहाँ पर आपकी आ, इंडिया, आईबीएम इंडिया पार्टनरशिप की है गोवा के साथ, गोवा की स्टेट गवर्नमेंट के साथ पार्टनरशिप किया है, जिसके तहत फ्री ऑनलाइन कोर्सेज आपके स्टूडेंट्स को, जॉब सीकर्स को, एंटरप्रेन्योर्स को आपका प्रोवाइड किए जाएंगे। इसमें दस हजार यूथ को आपका ट्रेनिंग दी जाएगी अक्रॉस the ten institution अगले एक सालों के लिए through IBM skill build program. Okay, so अलग अलग इंस्टीट्यूशंस के थ्रू इनको ट्रेनिंग दी जाएगी, फ्री ऑनलाइन कोर्सेज दिए जाएंगे। दस हजार यूथ्स को टारगेट है आपका इनको ट्रेनिंग देने का, एंड ये आपका आईबीएम के स्किल बिल्ड प्रोग्राम है उसके थ्रू दिया जाएगा और इसके लिए पार्टिसिपेट टाई अप की है गोवा गवर्नमेंट के साथ। The program is jointly implemented by the IBM India, department technical education Goa and the RIACHA, that is the research and extension association for conservation horticulture and the agro forestry. Okay, so यहाँ पर इसके द्वारा ज्वाइंटली इंप्लीमेंट किया गया IBM India and these are the other departments जिसके द्वारा ये इंप्लीमेंट किया गया है। एंड इसमें personalise coaching, experimental learning module, ये इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के थ्रू, एंड ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जो प्रोवाइड कराता है free digital courses in ITC sector like the artificial intelligence, cloud compounding में यहाँ पर अलग अलग फील्ड में यहाँ पर एक डिजिटल कोर्सेज अवेलेबल कराता है। एंड ये आपका लॉन्च किया गया था नवंबर दो हज़ार उन्नीस में। हम इस आईबीएम स्किल बिल्ड प्रोग्राम की बात कर रहे हैं, ये प्रोवाइड कराता है, ठीक है। तो इसी आईबीएम स्किल बिल्ड प्रोग्राम को इंप्लीमेंट किया जाएगा, दस हजार यूज तक पहुंचाया जाएगा गोवा के, राइट। सो एग्जाम पॉइंट से आईबीएम गोवा पूछ सकते हैं, आईबीएम स्किल बिल्ड प्रोग्राम पूछ सकते हैं, कब किया गया, नवंबर दो हज़ार उन्नीस में किया गया, किस किस फील्ड में ये डिजिटल कोर्सेज अवेलेबल कराता है, ये मैंने यहाँ पर आपको बता दिया, राइट। और ये प्रोग्राम किसके द्वारा इंप्लीमेंट किया गया ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। ये कुछ इंस्टीट्यूशंस इनके द्वारा ये पूरा पूरा प्रोग्राम जो ये स्किल ट्रेनिंग का है गोवा गवर्नमेंट के साथ टाई अप किसके द्वारा किया जाएगा ये लिखा हुआ। आईबीएम इंडिया की बात करें, संदीप पटेल, बेंगलुरु कर्नाटका हेडक्वार्टर है।
नेक्स्ट स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से न्यूज आई है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने ज्वाइन किया है लिंक। ओके, लिंक, ये लिंक आपका ज्वाइन किया है। ये है एक peer to peer blockchain based data network of US based investment banking company JP Morgan Chase. Okay, so यहाँ पर जेपी मॉर्गन के साथ यहाँ पर एक जेपी मॉर्गन का एक आपका ये एक नेटवर्क है, एक ब्लॉकचेन बेस्ड नेटवर्क है आपका, और उसको यहाँ पर अब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने ज्वाइन किया। और ये जेपी मॉर्गन चेज का जो एक नेटवर्क है, जो ब्लॉकचेन बेस्ड नेटवर्क है, इसका नाम है लिंक। लिंक को ज्वाइन किया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। यहाँ पर अब ये जो ब्लॉकचेन बेस्ड डाटा नेटवर्क है, इस ब्लॉकचेन बेस्ड डाटा नेटवर्क के through, that is name as the link, इसके through state bank of India अपनी ट्रांजैक्शन कॉस्ट अपने कस्टमर्स के साथ ज्यादा अच्छे से इंटरेक्ट कर पाएगा, इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस बहुत अच्छे से हो पाएंगी। ये एक नया नेटवर्क आपका जो नए नेटवर्क के लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने टाई अप किया। और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बना है ऐसा करने वाला पहला bank in India to go live on a blockchain based network of the JP Morgan. Means इसको बेसिकली यहां पर लिंक ने और भी इंस्टीट्यूशंस ने इसको ज्वाइन कर रखा है, that is the ICICI bank, Axis bank, Yes bank, Union Bank of India, Federal Bank of India and the Canara bank ने। But State Bank of India, really sorry, हाँ, but State Bank of India यहां पर बना है पहला बैंक इन इंडिया जो कि इस प्लेटफॉर्म पे लाइव जा चुका है। ओके, लाइव जा चुका है, ऐसा करने वाला स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पहला बना है। I am really sorry. Okay, so State Bank of India आपका पहला ऐसा बैंक बना है to go live on this blockchain based payment network. So basically ये आपका जो लिंक प्लेटफॉर्म है ये आपका हेल्प करेगा इंटरनेशनल पेमेंट्स को एग्जीक्यूट करने में। ओके, इंटरनेशनल पेमेंट बहुत ही जल्दी एग्जीक्यूट हो जाएंगी, पैसा एक जगह से दूसरी जगह इजीली ट्रांसफर हो सकता है एंड बहुत सारी चीजें और ट्रांजैक्शन कॉस्ट भी काफी कम होगी, because पहले वाला जो प्लेटफॉर्म थे जिनके थ्रू ये ट्रांसफर्स एंड ऑल करते थे वो महंगा भी था और वो डिले भी करता था, बट इसके थ्रू बहुत जल्दी किया जा सकता है to few hours from up to two weeks. Okay, कुछ ही घंटों में पैसा ट्रांसफर कर दिया। It is a peer to peer network system and ecosystem जो कि JP Morgan blockchain and digital currency के द्वारा यहाँ पर सेटअप किया गया। That is name as the Onyx. Onyx है यहाँ पर जेपी मॉर्गन की कंपनी जिसके थ्रू ये सेट, ये पूरा का पूरा नेटवर्क सेटअप किया गया है। ये 2017 में आ चुका था, 2017 में यहाँ पर स्टार्ट हो चुका था। इट वाज ओरिजिनली कॉल्ड, इसको इंटरबैंक इंफॉर्मेशन नेटवर्क कहते थे, जिसको बाद में लिंक नाम दे दिया गया अक्टूबर 2020 में। एट प्रेजेंट पूरी ग्लोबल लेवल पे 400 फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन 78 कंट्रीज से and 27 of the world top 50 banks JP Morgan से आपके जुड़े हैं इस लिंक से। Network also has around 100 live banks on the network which include both state and the private institution भी है, गवर्नमेंट बैंक्स भी हैं, सभी बैंक्स हैं। ओके, सो काफी एक इंपॉर्टेंट न्यूज है और काफी चीजें इसमें आपके सामने दे रखी हैं। ओके, तो चलिए एक बार रिवाइज करते हैं इसको, क्या क्या क्वेश्चंस बनेंगे। सबसे पहले लिंक, लिंक क्या है यहाँ पर, ये अच्छे से याद रखिएगा। ये जेपी मॉर्गन चेज का एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, या कह सकते हैं peer to peer blockchain based data network है, ट्रांसफरिंग the fund से जुड़ा हुआ। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने हाल ही में ज्वाइन किया। कौन सा बैंक बना? पहला bank State Bank of India बना। और कौन कौन से बैंक है, बाकी बैंक्स के नाम भी याद कर लीजिएगा। एंड ये किस प्लेटफॉर्म पे है? ऑनिक्स नाम का प्लेटफॉर्म है। और कब स्टार्ट किया गया था? 2017 में। नेम चेंज कब किया गया था? 2020 में। कितने टोटल इंस्टीट्यूशन से जुड़े? 400 इंस्टीट्यूशन। कितनी कंट्रीज से हैं? 78। और कितने बैंक्स इसके साथ यहाँ पर आपके जो है जुड़े हुए हैं? That is the 100 banks are operating this link platform. Okay, JP Morgan Chase, Jamie Dimon इसके चेयरपर्सन है, हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क में है। नेक्स्ट चलते हैं Arya partners with the Canara Bank for the farm loan management. So basically Arya collateral warehousing services private limited है, एक कंपनी है आपकी। इन्होंने यहाँ पर एक पार्टनरशिप की है केनरा बैंक के साथ। ओके, सो ये बेसिकली पार्टनरशिप क्या है? ये है आपकी Arya collateral warehousing services private limited. अगर आपको याद होगा तो हमने बैंकिंग अवेयरनेस की क्लास में एक कैश क्रेडिट प्लेज के बारे में पढ़ा था। Cash credit pledge that is warehouse receipts के बारे में पढ़ा था। मैंने बहुत अच्छे से समझाया था इसको आपको। सो, उस वेयर हाउस रिसिप्ट्स में जब मैंने आपको वेयर हाउसेज बताया था कि वेयर हाउसेज में माल लगा होता है और उनको लॉक एंड की में रखा जाता है, बैंक ऑफिशियल्स के परमिशन के थ्रू उन माल को रिलीज किया जाता है। तो ये वही वेयर हाउसेज हैं जो कि Arya collateral warehousing services private limited के द्वारा बनाए गए हैं। ओके, सो ये आपकी Arya collateral warehousing service limited अपने वेयर हाउसेज बनाता है। तो इन वेयर हाउसेज में जो भी माल पड़ा होगा, जो भी किसान है या फिर कोई भी और जो ग्रेन मर्चेंट्स है, वो अपना सामान वहां पर रखेंगे। ओके, सो वहां पर ये सामान रखेंगे और उसके अगेंस्ट वो आपका लोन ले सकते हैं। तो यही आपका होता है कोलेट्रल मैनेजमेंट। कोलेट्रल ऑब्वियस है, हमने सिक्योरिटी रखी, ओके, सिक्योरिटी रखी, सिक्योरिटी को हम कोलेट्रल के फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये कोलेट्रल मैनेजमेंट है, that is a collateral warehousing service private limited, इसको इसलिए नाम दिया गया है। तो इसने अभी टाई अप किया है केनरा बैंक के साथ। सो केनरा बैंक के साथ टाई अप किया आर्या ने। सो आर्या वाले अपने वहां माल रखेंगे और केनरा बैंक अपने कस्टमर्स को ये ऑफर करेगा, ये सीसी प्लेज डब्ल्यू एच आर की आपके लिमिट या फिर loan. Okay, so this is the all about this news. Okay, so बाकी इसमें वही चीज जो मैंने आपको लिखी है वही लिखा हुआ है, जस्ट कुछ समझने वाला नहीं है। एग्जाम पढ़ने से आर्या ने किसके साथ टाई अप किया? केनरा बैंक। केनरा बैंक ने किसके साथ किया ये पूछा जा सकता है। दोनों के स्टैटिक फैक्ट नीचे आपके सामने लिखे हुए हैं। नेक्स्ट हमारे सामने कुछ अवार्ड्स आए हैं, 78 गोल्डन ग्लोबल अवार्ड्स 2021 जो कि आपके Los Angeles and the New York City में हुए, यहाँ पर हाइब्रिड फॉर्मेट में हुए। एंड यहाँ पर आपकी film from the Los Angeles and New York City, United States of America, host किया आपका Amy Poehler and from the Beverly Hills, Los Angeles and Tina Fey from the New York Rainbow Room. Okay, तो यहाँ पर न्यूयॉर्क से भी हुआ, लॉस एंजलिस से भी हुआ, दोनों जगह से ये अवार्ड सेरेमनी आयोजित की गई। Was produced by the Dick Clark Production in association with the Hollywood Foreign Press Association. Nominees आपके डिस्क्लोज किए गए Sarah Jessica Parker and the Taraji P Henson, इनके द्वारा इनको नॉमिनीज को यहाँ पर डिस्क्लोज किया गया कौन कौन नॉमिनीज हैं। इसके ब्रांड एम्बेसडर रहे आपके Sachie Lee, Jackson Lee, children of the film makers and three time Golden Globe nominee Spike Lee and his wife Tonya Lewis Lee, जो कि एक दानदाता है। Jackson Lee is the first black male ambassador of the Golden Globes, ये भी एक खास बात है, यहाँ पर एक यूनिक सी बात है, that is the first black male ambassador बने गोल्डन ग्लोब्स की। एंड इसके अलावा यहाँ पर ये कुछ अवार्ड जीते हैं कि इन्होंने इन्होंने ये अवार्ड जीते हैं। ओके, सो यहाँ पर ये न्यूज काफी लंबी चौड़ी है और ये जो मैंने इसमें दे रखा है ये आपकी एक एक लाइन एक एक वर्ड यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पॉइंट से पूछा जा सकता है। और इसमें भी वही चीज है, सेम टू सेम, एक एक वर्ड एक एक लाइन यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर बात आती है कि इतने सारे अवार्ड्स याद करना कितना बेनिफिशियल होता है। देखो इसमें से ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन आएगा एक, और एक क्वेश्चन के लिए आप इतने सारे अवार्ड्स याद रखेंगे तो I don't think cost benefit ratio इतना ज्यादा बढ़िया है कि आप इतनी सारी चीजें याद करके दूसरी चीजें भूल सकते हो। तो इसलिए मैं हमेशा ऐसी इतने सारे अवार्ड्स को याद करना हमेशा अवॉइड करता हूं। ओके, बट स्टिल अगर आपको लगता है कि सर नहीं सर हम तो करेंगे, तो मैं आपको कुछ इसमें से हाईलाइट कर देता हूं, एटलीस्ट वो पढ़ लीजिएगा, बाकी आप छोड़ना है तो छोड़ दीजिएगा, क्योंकि लास्ट ईयर्स के एग्जाम को देखते हुए जो मोस्टली क्वेश्चंस अगर आते हैं तो एक बेस्ट मोशन पिक्चर या फिर बेस्ट पिक्चर आप देख लीजिए, बेस्ट डायरेक्टर और best actor and the best actress. अब यहाँ पर एक्टर एक्ट्रेस पिक्चर भी अलग-अलग यहाँ पर कैटेगरी में है। मान लीजिए ये टेलीविजन में अलग है, सपोर्टिंग है, टेलीविजन में अलग है, सब आपका आ, मोशन पिक्चर में अलग है, तो ये सारे के सारे अलग लिए होगी, like the best picture animated. So वैसे इस पर्टिकुलर न्यूज में इसका बाइफर्केशन करना इतना थोड़ा मुश्किल है, इजी नहीं है। तो अकॉर्डिंग टू मी अगर अवॉइड करना है तो अवॉइड कर दिए, अगर फिर भी पढ़ना है तो ऊपर के पांच सात अवार्ड पढ़ लेगा, that's it. Okay, best animated pictures पढ़ सकते हैं। एंड uh, बाकी ये दोनों पैराग्राफ आप पढ़ के जाइएगा, दोनों के पैराग्राफ जो हैं सामने लिखे हुए हैं, इन दोनों पैराग्राफ में से मोस्टली क्वेश्चन बन सकता है। ओके, चलिए अगली न्यूज चलता है। सीमेंस लिमिटेड ने एक्वायर किया 99.22% equity stake in the C and S Electric Limited, leading manufacturer of electric and electronic equipment from its promoter of 2100 crore. So यहाँ पर आपका 2100 करोड़ ये है। सीमेंस ने एक्वायर किया 99.22% stake in the C and S Electric Limited में। ओके, लीडिंग मैन्युफैक्चरर है electrical and the electronic equipment के। Uh, Map My India in, integrated with the CoWIN portal to locate the COVID-19 vaccination center. So Map My India को integrate किया गया है इंडिया का official vaccination registration portal that is a CoWIN के साथ। Okay, CoWIN that is a COVID vaccination intelligence network. CoWIN आपने नाम सुना होगा, ये एक ऐप है, वैसे तो ऐप नहीं कहूंगा, ये एक पोर्टल है बेसिकली। कोविन एक पोर्टल है जिसके थ्रू आप अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं। अगर आपने कोविड से रिलेटेड वैक्सीनेशन अगर आपने करवाना है तो उसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। फिलहाल इसका अनदर फेज चल रहा है। पहले फेज में आपके जो मेडिकल स्टाफ है उनको यहाँ पर वैक्सीनेशन किया गया। फेज जो अगला फेज है वो आपका स्टार्ट हो चुका है अभी 1 मार्च से, जिसमें 60 ईयर्स एंड अबव या फिर जिनको 45 ईयर्स एंड अबव हैं जो लोग और उनको कॉम्प्लिकेशंस है, मेडिकल कॉम्प्लिकेशंस है, तो वो लोग अपने सर्टिफिकेट दिखाकर और 60 ईयर्स अबव ये सब लोग अपने जो एज का सर्टिफिकेट दिखाकर इसको अवेल कर सकते हैं, इस वैक्सीनेशन ड्राइव में इस, बन सकते हैं पार्ट और वैक्सीनेशन ले सकते हैं। सो, इसके लिए आपको कोविन नाम की पोर्टल पर रजिस्टर करना पड़ेगा पहले। सो, यहाँ पर कोविन यही जो पोर्टल है, ये जो पोर्टल है इसको अब यहाँ पर इंटीग्रेट किया गया है मैप माई इंडिया के साथ। मैप माई इंडिया के साथ इसको इंटीग्रेट किया गया है और ये मैप माई इंडिया बेसिकली जो पोर्टल है ये आपको बताएगा आपकी करंट लोकेशन के अनुसार, अगर करंट लोकेशन आपकी जहां भी है या फिर अपना एड्रेस पिन कोड वगैरह डाल दीजिए तो आपको बता देगा कि आपके आसपास कौन से वैक्सीनेशन सेंटर है जहां पर आप जाकर वैक्सीन को लगवा सकते हैं। ये एक मैप माई इंडिया ऐप का एक फीचर है। सो ये आपका कोविन प्लेटफॉर्म पे भी, पोर्टल पे भी अवेलेबल है, मैप माई इंडिया ऐप पे भी अवेलेबल है। अभी तक बेसिकली कोविन की कोई ऐप नहीं बनाई है, एक ऐप आपको अवेलेबल तो होगी प्ले स्टोर पर, बट वो कोविन आपकी जो ऐप है वो आपकी जनरल पब्लिक के लिए नहीं है, वो ऐप जो बनाई गई है वो एडमिनिस्ट्रेटिव यूज के लिए बनाई गई है, ठीक है। सो, उसमें आप लॉगिन वगैरह नहीं कर सकते, तो इसलिए ऐप की एक नीड थी कि ऐप के थ्रू आप लोकेशन एटलीस्ट पता हो सके, तो वो मैप माई इंडिया ऐप के थ्रू आपकी अवेलेबल रहेगी। सो, इससे पहले आपका कोविड नाइनटीन ट्रेसिंग ऐप जो कि आरोग्य सेतु एंड कोविन पोर्टल है to enable the users to download the vaccination certificates after they have received at least one dose of the COVID nineteen vaccination. Okay, so ये आपका उसके थ्रू आप सर्टिफिकेट भी ले सकते हैं आरोग्य सेतु ऐप के थ्रू, ये आपका लिखा हुआ है। And map my India app जो कि map my India maps and the API was the winner of the Atmanirbhar app challenge जो कि ऑर्गेनाइज किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा 2020 में, ये उसी का यहाँ पर एक चैलेंज इन्होंने जीता था और उसके बाद अब इसको इंटीग्रेट किया गया। सो एग्जाम पॉइंट से map my India integrated with which portal ये पूछा जा सकता है, क्या क्या है मैप माई इंडिया के बारे में ये पूछा जा सकता है। नीचे मैप माई इंडिया का आपका स्टैटिक फैक्ट है। Next Sugamya Bharat app and the handbook assess the photo digest. So union minister Thawarchand Gehlot, ministry of social justice and empowerment है, वर्चुअली लॉन्च किया सुगम्य भारत ऐप को और एक handbook entitled the assess assess the photo digest. Okay, so ये आपका क्या है, through video conference, video conference के थ्रू ये दोनों चीजें लॉन्च की गई। सुगम्य भारत ऐप लॉन्च की गई है and assess the photo digest ये आपकी एक हैंडबुक रिलीज की गई है और ये दोनों के दोनों डेवलप किया गया department of empowerment of person with disability के द्वारा। एंड ये एक क्राउड सोर्सिंग मोबाइल एप्लीकेशन है, लॉन्च किया गया under the accessible India campaign AIC Sugamya Bharat Abhiyan, which will cater to the issues related to accessibility being faced by the Divyangjans. Okay, दिव्यांगजन्स के लिए ऐप लॉन्च की गई है, बेसिकली डिफरेंटली एबल्ड या फिर आप कह सकते हैं।
स्पेशली एबल्ड लोगों के लिए यहाँ पर ये एक किया गया है। It is a crowd sourcing mobile application जो कि काफी सारे लोगों इनको लिए इंक्लूड किया गया है under the accessible India campaign Sugamya Bharat Abhiyan. Sugamya Bharat Abhiyan जो कि 2015 में लॉन्च किया गया था, नेशन वाइड कैंपेन है आपका ये। एंड इसमें आपका जो पर्सन विद डिसेबिलिटीज हैं, स्पेशली एबल्ड लोग हैं, उनको राइट्स प्रोवाइड किए गए हैं कि किसी तरह का डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए उनके लिए in the, in the transport, okay, transportation में या फिर किसी और फील्ड में इनके साथ किसी तरह का डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। ये सुगम्य भारत अभियान का उद्देश्य था 2015 का। तो इसी के तहत अब सुगम्य भारत ऐप को लॉन्च किया गया ताकि उनको पता चल सके कि कौन-कौन सी जगहें उनके लिए अवेलेबल हैं, कहाँ क्या फैसिलिटीज उनके लिए अवेलेबल हैं, ये सब चीजें इसमें आपकी डिफाइन की गई हैं। ओके, सो यहाँ पर आरपीडब्ल्यूडी एक्ट 2017 जो आया था ये आपका रिप्लेस किया था इसने पीडब्ल्यूडी एक्ट 1995 को। आरपीडब्ल्यूडी यानी कि right of persons with disability. So exam point से पूछेंगे, सुगम्य भारत अभियान के बारे में पूछ सकते हैं, स्टैटिक फैक्ट पुराना कब लॉन्च की गई थी, कौन से मिनिस्ट्री इसमें इन्वॉल्व है ये पूछ सकते हैं, कौन से डिपार्टमेंट ने इसको लॉन्च किया है ये पूछ सकते हैं, और ऐप का नाम और ये आपकी हैंडबुक का नाम। चलिए नेक्स्ट चलते हैं Indian schools, India, Indian school students. यहाँ पर इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने कंफर्म किया है 18 नए एस्ट्रॉइड्स आपके इंडियन स्टूडेंट्स के द्वारा यहाँ पर डिस्कवर किए गए हैं as the part of international asteroid discovery project के तहत। ओके, सो यहाँ पर एस्ट्रॉइड डिस्कवरी प्रोजेक्ट के तहत यहाँ पर जिसको कंडक्ट किया गया था स्टेम एंड द स्पेस के द्वारा, यहाँ पर स्टेम एंड स्पेस के द्वारा इसको कंडक्ट किया गया था। Organisation which work towards the learning of astronomy and space science in India. Okay, so यहाँ पर आपका एस्ट्रोनॉमी स्पेस साइंस को लर्न किया जाता है, एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके थ्रू इसको पढ़ाया जाता है स्टेम एंड स्पेस, इनके द्वारा कंडक्ट किया गया था इंटरनेशनल एस्टेरॉयड डिस्कवरी प्रोजेक्ट को। एंड यहाँ पर इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने कंफर्म किया 18 न्यू एस्टेरॉइड्स को, 18 न्यू एस्टेरॉइड्स को यहाँ पर डिस्कवर किया। And the program was conducted by the STEM and Space along with International Astronomical Search Collaboration. Okay, as a part of the NASA Citizen Science Project के तहत। ओके, सो ये NASA Citizen Science Project का एक पार्ट है एंड ये प्रोग्राम आपका कंडक्ट किया गया। The discovery project took place over a period of 2 years and around 150 students from all over the India participated in the program, making it the largest asteroid discovery project in India. So यहाँ पर एक सबसे लार्जेस्ट एस्टेरॉयड डिस्कवरी प्रोजेक्ट यहाँ पर इंडिया का माना गया। So Indian schools, Indian school students कितने एस्टेरॉइड्स डिस्कवर किए? 18। कौन से प्रोजेक्ट के तहत? इंटरनेशनल एस्टेरॉयड डिस्कवरी प्रोजेक्ट के तहत ये आपके किए गए हैं। स्टेम एंड स्पेस के बारे में नीचे स्टैटिक फैक्ट है। J and K, that is Jammu and Kashmir, हाल ही में एक विंटर गेम्स आयोजित किए गए, हमने कुछ दिन पहले इसके ऊपर बात भी की थी एट गुलमर्ग जम्मू कश्मीर में। तो यहाँ पर अब फाइनल उसका आउटकम आ चुका है, रिजल्ट आ चुका है, जिसमें जम्मू कश्मीर ने यहाँ पर आपका टॉप स्पॉट हासिल किया। सेकंड एडिशन था खेलो इंडिया विंटर गेम्स का, जो कि गुलमर्ग जम्मू कश्मीर में आयोजित किया गया विद 11 गोल्ड 18 सिल्वर के साथ यहाँ पर ये फर्स्ट रैंक पर रहा। कर्नाटका आपका दूसरे स्थान पर रहा, तीसरे स्थान पर आपका यहाँ पर महाराष्ट्र रहा। ओके, सो इसने तीन गोल्ड जीते। सो 11 गोल्ड जम्मू कश्मीर, पांच गोल्ड, तीन गोल्ड। और इसका जो बाकी इफेक्ट है, कहाँ हुआ था, कैसे हुआ था, कुछ दिन पहले, तीन चार दिन शायद या पांच दिन पहले current affairs हमने किया था। फॉर्मर ट्राई के chairperson and commerce secretary Rahul Khullar, इनका हाल ही में निधन हो गया। ओके, ट्राई के आपके पूर्व चेयरपर्सन रह चुके हैं, इनका हाल ही में निधन हो गया। मई 2012 में तीन साल के लिए इनको बनाया गया था। ट्राई का चेयरपर्सन राहुल खुल्लर निधन हुआ। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे तीन मार्च को आयोजित किया जाता है ग्लोबल लेवल पे to celebrate the wild fauna and flora. Okay, so first पहली बार आयोजित किया गया था 2014 में एंड uh, यहाँ पर आपका reintroduction of the cheetah. Okay, cheetah यहाँ पर mention the government was working on the reintroduction of the cheetah and ये आपका यहाँ पर है event are organized by the Convention on International Trade in Endangered Species of the Wildlife Fauna and the Flora. Okay, so यहाँ पर आपका है uh, ये है आपका collaboration with the organisation United Nation system की। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे तीन मार्च को ऑब्जर्व किया जाता है एंड uh, ये आपका मैंने ऑलरेडी बता दिया साइट्स के द्वारा 1973 में मार्क किया गया था। वर्ल्ड हियरिंग डे तीन मार्च को ऑब्जर्व किया जाता है। This is organised by the World Health Organization के द्वारा, जिनेवा में जिसका हेडक्वार्टर है। थीम इसकी ऑल्सो डिसाइड की जाती है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा एंड दी सेलिब्रेटेड इस बार की गई hearing care for all screen rehabilitate and communicate. ये इस बार की इसकी थीम रही तीन मार्च को ही वर्ल्ड हियरिंग डे। ओके मेरे दोस्तों, इस सेशन में इतना ही था। उम्मीद करता पसंद आया होगा। इसी तरह मेरे साथ जुड़े रहिए, बने रहिए। हमारे StudyNiti यूट्यूब चैनल जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा, वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। बहुत सारा फ्री मटेरियल हमारे वेबसाइट हमारी ऐप पर ऑलरेडी अवेलेबल है, आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। मेरी current affairs भी वहाँ पर डेली अपडेट होती है। आपको अगर ऐप के थ्रू पढ़ना है, कई बार ईजी होता है ऐप के थ्रू current affairs पढ़ना है पीडीएफ की बजाय, तो वहाँ पर आपकी हिंदी इंग्लिश दोनों में अपडेट होती है डेली बेसिस पर, डेली लेट नाइट तक। ओके, सो वो आप वहाँ पर आप पढ़ सकते हैं मेरी current affairs को। वहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चंस इंग्लिश से जुड़े हुए, आरसीज बहुत सारी अवेलेबल है ऑलरेडी, क्वांट रीजनिंग के क्वेश्चंस। और अगर आप मॉक टेस्ट परचेज करने जा रहे हैं, बहुत ही शानदार लेवल के mock test pre plus mains के, और पूरे एक साल में जितने भी एग्जाम आएंगे, अगर आज परचेज करते हो आने वाले एक साल तक जितने भी एग्जाम आएंगे उनके सभी के आप मॉक टेस्ट को एक्सेस कर पाएंगे। उन सभी एग्जाम्स के आपके pre mains Hindi English as well as the general awareness के mocks, as well as the mini mock test, as well as the speed booster test, बहुत कुछ हमने आपके लिए प्लान किया हुआ है, तो यू कैन एक्सेस दैट. नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है सारे के सारे, आप सारी चीजों को ज्वाइन कर सकते हैं। जो भी आपको अगर मॉक टेस्ट परचेज करना चाहते हो उसका भी लिंक है, अगर आप ऐप डाउनलोड करना सकते हो उसका भी लिंक है, वेबसाइट का लिंक है, यूट्यूब चैनल का लिंक है and many more things. Take care, bye bye, see you again in the next session. मिलता हूं फिर, एंड बने रहिए, जुड़े रहिए।